दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बिहार की टॉप बड़ी निउस को देखेंगे दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो के एक प्यारा लाइक जरूर कर दे साथ हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताई क्या बिहार के किस जिले में रहते हैं तो चले सुरवात करते हैं आज की पहली और बाड़ी ख़बर से बिहार दिवस पर इसकूली बच्यों को सोगात राज के परेयटन से लोपर तीन दिन परवेश मुपत पड़ना चड़िया गर भी उनके लिए खुले रहेंगे यहाँ वित तीन दिनों तक मुपत परवेश कर सकेंगे साथ ही आम लोग पढ़ना के सिनमा घरों में चुनिंदा फिल्म मुप्त में देख सकेंगे बिहार म्योजियम के महाने देशक अंजनिक मार सिंग के अधिक्ता में हुई बेड़क में यह निन लिया गया है आले खर में देखे और लाइन हुआ बिहार में राजास रिकॉर्ड 10 रूप में देख सकेंगे जमीन के दस्तावेज जीहा देखे राज में आख दस रूप में ओलाइन जमीन के राजास वभी लेक प्राप्थ कर सकेंगे जस्व अबंभूमी सुधार मंत्री आलोकुमार महता ने सुविधा लॉंच की है दास्तावेज को वेवसाइड से डाउनलोड भी किया जा सकता है आपकी जानकारे के लिए बतादे के अब सुविधा में महाज़ 10 रुपे में ऑल्लाइन जमीन के राज़ा सुव अपलेक प्राप्त कर सकेंगे बदवार को राज़ा सुव अबंभूमी सुधार मंत्री अलोकुमार महता ने एक समारों में वेदवात इसकी सुवात की है अब कोई भी किसान या राज़ा सुव अभी लोगों की डिजिटल हस्ताउचरित प्रते एक फोर साइज में मात्र दस रुपे में ऑल्लाइन भुगतान कर वेबसेट से डाउनलोड कर सकता है साथी विभाग द्वार अच्छा मापूर्व से मानचित्रों की ओल्लाइन उपलब्दा एवं होम डिलिवरी की सुविदा रायतों की दी जा रही है इंडिया की तरफ से टॉल दरों को बढ़ाया जाएगा इस बार पांच से दस विज़े तक टॉल दरों में जापा हो सकता है वह टॉल दरी बढ़ाने के लिए नहीं की परियोजना की रेनावन इकाई काम कर रही है 25 मार्च तक सब पी आईउ से संसोती टॉल दरों का प्रस्ता भीज़िया जाएगा जिनने सड़क परिवहन मंत्राले की मंजूर के बाद लागू किया जाएगा कार एव महल के बहानों के लिए टॉल दरी पांच पीज़ि बढ़ेगी और भारी बहान के लिए दस पीज़ि तक बढ़ने की सम्हावना है अड़कर में देखे आईजी आएमस में एडमेट मरीजों को मिलेगी बीसे सुविधा बेट तक पहुचे की दवाए लगेगा कॉल सिस्टम जाँ देखे पटना के आईजी आएमस में मरीजों के लाज के लिए पहले से अधिक सुविधा मिलने वाली है जाच और दवाई के लिए आप मरीजों को भड़कना नहीं पड़ेगा आप उन्हें बेट पर ही दवाई की सुविधा उबलब्द होगी जाच की प्रक्रिया पूरी तरीके से डिजिटल तरीके से होगी वाई अस्पताल के कर्मियों द्वारा ही मरीजों के बेट तक दवाए 15 से 20 मिनट में पहुचाए जाएगी इससे मरीजों को परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा उन्हें इलाज से जुड़ी भी सभी जानकारी असानी से प्राप्त होगी आपके जानकारी के लिए बता दे कि अगर कोई मरीज इमर्जनसी वार्ड में एडमेट है तो वो से तुरंत किसी चेज की ज़रत बढ़ती है तो इसके लिए कॉल सिस्टम की वेवस्ता की जारी है मरीजों के बेट के पास ही कॉल सिस्टम की वेबस्ता होगी जिससे मरीज को कोई परिसानी होने पर सिथ सिस्टर को कॉल करेंगे और सिस्टर तुरंत उस कॉल का जवाब देगी अगर अगले 15 से 20 मिनट में उस कॉल का जवाब सिस्टर की तरफ से नहीं मिलता है तो वह कॉल सि आपकार टेक्स बस लिगे हो जो नहीं देंगे वह बंद होँगे एड भी होगी जब्दू जादा के बिहार में जल्दी घर बनाना महенगा होने ला है राजिब में एड के भी जब्द कर लिया जाएगा इसका सिधा असर आम जनता पर बढ़ सकता है आपकी जानकारे के लिए बता दे कि आप दक राज जिब भार में बड़े संक्या में संचाले तो एट बटे टेक्स नहीं चुकाते हैं ऐसे बटे संचलकों पर सरकार सक्ति करने जा रहे हैं इसके संचलकों को इटो पर टेक्स अरहाल में चुकाना पड़ेगा इसका सिधा असर ग्रागों पर पड़ेगा इट बटा संचलक टेक्स की रासी ग्रागों से बसुरूंगे ऐसे में घर बनाने की लगत और महंगी हो जाएगी गंगा पातवे पर एक अप्रेल से दोड़ेंगे ओटो जाम की समयसा से मिलेगा निजाद जैद के गांधी मैदान से गंगा पातवे होते विए दिगा सोनपूर और हाजीपूर इस्टिसन तक अप्रेल मा से ओटो का परिचालन किया जाएगा ओटो रिक्सा चालक संग ने सटे बसे कोलोनी मोहले में रहने मले लोगो की मिलेगा अब लोगो को सोनपूर और हाजीपूर आने जाने के लिए इस्टिसन गोलंबर जाकर ओटो पकड़ने से मुक्ति मिलेगी लोगो को अब गांधे मैदान या दिगा से ही ओटो मिल जाएगा इतना ही नहीं लोगो को म परिन ड्राइब पर आने जाने के लिए भी ओटो मिलेगा प्रिपेड और सेरिंग भाड़ा दोनों चलेगा या निन्नाई सहर में सारवजनिक परिवाहन प्रानाले में सुधार लाने सुचारू वाहनों की आवाजाई और तेज गती सिलता सुनीचित करने के साथ साथ मौज टेकनोलोजी ने टेकनिकल असिस्टेंट के पदो पर भरती के लिए अविदान अमांत्रत किये हैं एनाइसी की इस वेकेंसी में कूल पांसों अंठन में रिक्तियों पर योग अभियरतियों के चैन किया जाएगा योग अभियरति आधिकारिक वेबसाइट एन आई-ई-ए के तिन से कतिस पद सैंतिस्त बी गुरूप के 71 पद साइंटिस्ट ऑफिसर इंजिनियर के 196 पद और सैंटिस्ट टेकनिकल असिस्टंट के 33-30 पद सामिल है वाई सेक्षिनिक योगता की बात करें तो साइन्टिस्ट बी गुरूप ए पद के लिए अबियारतियों को इंजिनिरिंग या टेक्निकल में सनातक होना जरूरी है वहीं बी लेवल कम्पिटर कोर्स भी जरूरी है अन्पदों की आवेदान योगता की विस्तित जानकारी के लिए अबियारति पुरा भरती नोटबे किसंद देख सकते हैं एक अप्रेल से जमीन के रजिष्टी कराना इस जिले में होगी महेंगी जदे के मुझापर पूर जिले में एक अप्रेल से जमीन के रजिष्टी बड़ेवी दाम पर होगी राजस्वर निबंदन अवंभूमी सुधार विभाग ने गाम और सोहर के जमिन के किमत का नई सिरे से मुल्यांकन और नई दर निधारित करने के लिए एक मा का समय दिया है आपको बता दे कि मार्च तकी पुराने किमत पर अजिश्टी होगी विभाग ने इस असे का अधिस जारी कर दिया है सरकार ने जारी अधिस में दर निधारंद के नए फर्मूल के नुसार जमिन की दर तई करने को कहा है इसके लिए साहक ने बंदन महाने रिक्षक जनमुदिन अंसारिक के जीले का ब्रमन वा इस तर ने रिच्छन के बाद याधिकारियों के साथ बैठक की है अब उन्होंने कहा है कि अपरेल से इस में 40-50 फिज़ी बड़ोत्री की सम्होना है मार्च 2025 से पहले सुरू हो जाएंगे पाटना मेट्रो के 5 इस्टेशन अवागमन में होगी सहुलियत जैदे कि बिहार सरकर के बजट 2023-2024 में पाटना के विकास के रबदार अब वो तेज होगी बजट में सहर में कई प्रोजेक्ट के लिए रासी स्विकृत की गई है कई प्रोजेक्ट का विस्तार भी किया गया है पाटना में मेट्रो वाटर डेनेज सिस्टम सिख्चा स्वास आदिके चेतरों में अधिक स्विधाय मिलेगी सटको वा फ्लाइ ओबर के निर्मान से आवागान में सहुलित होगी अगले वित्य वर्स में पहले से चली यारी सुरू होने वाले नई प्रोजेक्ट पर लगबग दस अजार कडोर से अधिक रासिक खर्चोगी इसमें विकास के रब्तार भी को गती मिलेगी माई देखे आधिकारियों के मुताबिक पार्टना मेटरों के एलेविटेट ट्रेक का निर्मान कार तेजी से चल रहा है पहले चरण में मार्च दोजर पचीस तक पाटली पूत्र बस टर्मिनल जिरो माईल बोतनाथ खेमनी चकोर मलाही पकड़ी स्टेसन सुरू हो जाएंगे इसके लंबाई पाटली पूत्र बस टर्मिनल से मलाही पकड़ी के बेच करिब 6 किलोमेटर की होगी करमिन के बिहार में जल्दी बंध हो जाएंगे कागजे स्टाम इस दिन से इस टाम की बिकरी होगी शुरू जादे के बिहार में कागजे स्टाम बंध हो रही है नागपूर के प्रेस से कागज पर प्रिंट होकर आने वाले स्टाम पेपर की बिकरी बंध हो जाएगी जिसका सिधा फाइदा आम लोगों को मिलेगा आम लोग अपने जरुत के नुसार से स्टाम पेपर की खरीद कर सकेंगे जिसका हिसाब आनलाइन रहेगा और नकले स्टाम पेपर की बिकरी पर भी रोक लगीगी यह सुधा मद निसेद उत्पाद और निमंदन भी भाग बनाए जाने वाले नए सब्टेर में उपलब्द कराया जा रहा है इसलिए अब राज में एक अपरिल से इस टाम की बिकरी होगी कि अब पहले काक्षा में दाकले के लिए उम्र सिमा हुआ था केंद्रे सिक्षा मंतराले ने सभी राज्जों को निर्देश दिया है और कहा है कि वह नई सिक्षा निति के तहट पहले काक्षा में एडमिसन लेने के लिए सभी बच्चों की नौनतम उम्र 6 साल कर दी है इसको लेकर सभी राज्जों को आदेश भी जारी कर दिया गया है मंतराले की और से जारी निर्देश में कहा गया है कि कख्षा एक में एडमिसन की उम्र 6 साल तई की जाए वहाँ इस बात की जानगारी बुदवार यानि 22 वरवरी को दिकारियों ने दी है सिक्षा मंतराले के आदेश में कहा गया कि राष्टे सिक्षा निती 2020 के तहट प्राथम चरान में बच्चों की सिक्षा को मौजबूत और बेहतर करने के लिए उनकी आयू सिमा बढ़ाने जरू है केंद्र ने राज्जो सिपूर्व इसकोली सिक्षा पाटकरम में दो सल का डिप्लोमा डिजाइन करने और चलाने की प्रक्रिया सुरू करने का भी अनुरोध किया है पाटकरम में देके 15 अपरिल से सुरू होगा जातिया जनगना का दूसरा चरने जानी है क्या क्या पुछे जाएंगे सवाल जा देके बिहार में जातिया धारित गनना का दूसरा चरन सुरू होने जा रहा है इसको लेकर तारेक तै कर दी गई है जातिया जनगनना का दूसरे चरण 15 अप्रिल से शुरू होने वाला है इसको लेकर विभागे इस तरफ पर अधिसुचना जारी कर दी गई है आपको बता दे कि पहले चरण में सबी माकानों की गिंती की गई है कार 21 जनवरी तक पूरा कर लिया गया है इसके बाद दूसरे चरण की गिंती भी 15 अप्रिल से शुरू होकर 15 माय तक की जाएगी समान प्रसासर मिभाग की तरफ से जारी अधिसुचना में जिने सवालों का लिष्ट जारी किया गया है उसके मुताबिक परिवार के सिदस का पूरा नाम पिता या पती का नाम परिवान की प्रधान से सम्मन आयू वर्स में वहीं लिंग वेबाई की स्थि धर्म जाती का नाम सेक्षन की योगिता कारिकलाप आवासी स्थि आस्ताई प्रवासी स्थि कंप्यूटर मोटर रियान, क्रिसी भूमी, आवासी सेती सब इस रोतों से मासिक आई समिल किया गिया है बारिकर में देखे पटना समेद प्रदेश के 18 जिलो को तापमान बढ़ा जा देखे राजधाने समेद प्रदेश के मौसम का अलग-अलग रंग देखने को मिल रहा है प्रदेश के दचिनी भागों के अधिकतम तापमान में आंसिक ब्रदी हुई है तो वहें उत्तरी भागों के कुछ जिलो में तापमान में आंसिक गिरावड भी आई है पिछले 24 गंटे में पटना समेथ प्रदेश के 18 जिलों के अधिक्तम तापमान में बिर्दी दर्च की गई है 34.1 डिग्री सेलसेस के साथ और अंगाबाद में प्रदेश का सरवादे का अधिक्तम तापमान दर्च किया गया है वहीं मासब मिगान केंदर के अनुसार होले के दोरान प्रदेश का तापमान समय ने बना रहेगा वहीं तापमान में पाँच इतनों की दोरान कोई विशे से बदलाव के आथार नहीं है इस दोरान पचव हवा की गते में आंसिक बिर्दी हो सकती है अड़ी खर में देखे बिहार के मरीन ड्राइब पर अब चलेंगे पब्लिक ओटो अपरेल से गान्धी मैदान से हाजीपूर तक मिलेगी सुविधा रेड भी हुआ ताई पटना की खोब सुर्ती में सामिल मरीन ड्राइब अब लोगों को जल्दी बड़ी सुविधा देने वाली है अब भी हो कोई एक जगह से दूसरी जगह जानने के लिए पहले से अधिक सुविधा मिलने वाली है दरसल गांधी मैदान से गंगा पात्वी होते विए दिगह सुनपूर और हाजीपूर इस्टिसन तक अपरेल मा से ओटो को परिचालन किया जाएगा इसका लापटना और गंगा नदी पर रहने वाले लोगों को मिलेगा इसके साथ दिगह गांधी मैदान राजपूरल बोरिंग रोड पाटली पुत्र कलोनी सहीद असुक राजपद से 60 बसी कलोनी में रहने वाले लोगों को सुनपूर और हाजीपूर आने जाने के लिए इस्टिसन गोलंबर जाकर आटो पकड़ने के ज़रत नहीं होगे इनने गांधी मैदान या दिगह से आटो मिल जाएगा इसके साथ ही आब लोगों को मरीन ड्राइब पर भी जाने के लिए प्रावेट गाड़ियों को प्योग नहीं करना पड़ेगा बलकि आब उन्हें या जाने के लिए पाबलिक गाड़िया भी मिल जाएंगे प्रिपेड और सेरिंग भड़ा दोनों चले गए इसके लिए विबागे इस्तर पर आटो चालोक सो से बातचित हो रही है प्रास्वसनी का नुमती मिलते ही एक अप्रिल से लोगों को सुविधा मिलने लगेगी आज के लिए बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली नियूस देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें